दोस्तों, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में जितनी भी फिल्में बनी, शायद उतनी ही संख्या उन फिल्मों की भी रही जो कि किसी न किसी कारणवश पूरी नहीं हो पाई। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उस बेहतरीन डायरेक्टर की मोस्ट एम्बिशियस फिल्म के बारे में, जो अगर उस समय रिलीज़ हो जाती तो तहलका मचा देती। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Bollywood Unboxing पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम फिल्मों से जुड़ी अंदर की बातें आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मास्टरपीस एक्शन फिल्में बनाने वाले डायरेक्टर Mukul Anannd की बहुत ही ज़्यादा मोस्ट एम्बिशियस लेकिन shelved movie दस के बारे में। इस एक्शन फिल्म को डायरेक्ट कर रहे Mukul Anannd की यह बारहवीं फिल्म थी। इस फिल्म की बेहतरीन स्टोरी खुद Mukul Anannd ने लिखी थी, जिसकी कि हम आगे इस वीडियो में विस्तार से बात करेंगे। इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे थे नितिन मनमोहन, सुनील मनचंदा और खुद Mukul Anannd. यह Mukul Anannd की नितिन मनमोहन के साथ इंसाफ और महासंग्राम के बाद तीसरी फिल्म होती। विनोद खन्ना के साथ भी यह नितिन मनमोहन और Mukul Anannd की तीसरी फिल्म होती, क्योंकि विनोद खन्ना भी इस फिल्म दस का एक अहम हिस्सा थे। दोस्तों, वैसे तो इस फिल्म के कई बेहतरीन किरदार थे, लेकिन बात करते हैं इस फिल्म के मुख्य कलाकारों के बारे में, तो इसमें अभिनय कर रहे थे sanjay dutt, salman khan, विनोद खन्ना, राहुल देव, Shilpa shetty, रवीना टंडन और आशीष विद्यार्थी। जब इस फिल्म का प्री प्रोडक्शन वर्क शुरू हुआ था तब Mukul Anannd के मुख्य सहायक निर्देशक थे राज कौशल और प्रशांत चड्ढा। इस फिल्म की कहानी इस तरह थी कि कश्मीर की चरार शरीफ मस्जिद को आतंकी उड़ा देते हैं और इंडियन आर्मी पर इसका इल्ज़ाम आ जाता है। यह सारी करामात अफगान आतंकी मस्त गुल की है, जिसकी एक खास साथी है जिसका नाम है नशेमन। आतंकी गुल मस्त का किरदार निभा रहे थे अभिनेता राहुल देव और उनकी साथी नशेमन बनी थी रवीना टंडन। अभिनेता राहुल देव की इंडस्ट्री में यह डेब्यू फिल्म होने वाली थी। इस फिल्म की कहानी में आगे बढ़ें तो इंडियन आर्मी अपने ऊपर लगे इस दाग को धोने के लिए तैयार है। इंडियन आर्मी के जनरल के रोल में विनोद खन्ना दो आर्मी अंडरकवर कैप्टन राजा सेठी यानी sanjay dutt और जीत शर्मा यानी salman khan को आतंकी मस्त गुल और उसकी साथी नशेमन को ट्रैक करने की जिम्मेदारी देते हैं, ताकि उनके आतंकी ग्रुप में घुसपैठ कर सके और उन्हें अफगानिस्तान में पकड़ा जा सके। इस मिशन के लिए सेना के जनरल दोनों अंडरकवर कैप्टन को न्यूज़ में आतंकी घोषित करके उन दोनों के हाथों खुद का नकली किडनैप करवाते हैं और 10 लाख रुपए देने के बाद वे दोनों जनरल को छोड़ देते हैं, जिससे कि मस्त गुल को यकीन हो जाता है कि ये नया आतंकी गिरोह उसके काम आ सकता है। मस्त गुल इन दोनों से संपर्क करता है जिससे कि वह पैसा उसके भी काम आ सके। जनरल के अपहरण की खबर को पब्लिक किया जाता है और कैप्टन राजा और जीत को आतंकी घोषित करने के लिए एक रिपोर्टर के द्वारा उस नकली अपहरण के रेस्क्यू की लाइव रिपोर्टिंग की अनुमति दी जाती है। दोनों कैप्टन 10 लाख रुपए लेकर अफगानिस्तान में जाते हैं और मस्त गुल के संपर्क में सक्सेसफुली आ जाते हैं। कैप्टन राजा और जीत को वहां पता चलता है कि आईएसआई और मस्त गुल दोनों ही मिलकर एक साजिश रच रहे हैं। इसमें यह भी पता चलता है कि भारत की कई सालों से चल रही शांति प्रक्रिया को आईएसआई और मस्त गुल मिलकर भारत को शर्मिंदा करने के लिए पाकिस्तान पीएम को भारत की यात्रा पर मार देंगे। जब कैप्टन राजा और जीत को ये बात पता चलती है तो कैप्टन राजा वहीं पर रुकते हैं और कैप्टन जीत को यह खबर देने के लिए इंडिया भेज देते हैं। लेकिन जब कैप्टन जीत आतंकियों को वहां नहीं दिखते तो आतंकियों को कैप्टन राजा पर शक हो जाता है। आतंकी मस्त गुल और नशेमन कैप्टन राजा को बहुत ही टॉर्चर करते हैं, लेकिन कैप्टन राजा को नशेमन यानी रवीना टंडन से प्यार हो जाता है।
इसके बाद कैप्टन जीत कैप्टन राजा को रेस्क्यू करके आतंकियों से छुड़वा लेते हैं और पाकिस्तानी पीएम के साथ होने वाली अनहोनी को भी टाल देते हैं। ये दोनों मिलकर आतंकियों का खात्मा कर देते हैं और पाकिस्तानी पीएम की मौत से होने वाले भारत पाकिस्तान युद्ध को टाल देते हैं। तो दोस्तों, यह थी Mukul Anannd के द्वारा लिखी गई समय से आगे की स्टोरी और उस पर बनने वाली फिल्म दस की स्क्रिप्ट। इस फिल्म की एक खास बात यह थी कि मेगा ब्लॉकबस्टर फिल्म साजन के बाद sanjay dutt और salman khan की जोड़ी पर्दे पर दिखाई देने वाली थी। फिल्म में न्यूज़ रिपोर्टर के रोल में प्रभुदेवा को साइन किया गया था, लेकिन किसी कारणवश प्रभुदेवा वह रोल नहीं कर पाए तो उस रोल को फीमेल कैरेक्टर में बदल दिया गया और Shilpa shetty को उस रोल में फिर कास्ट किया गया। दोस्तों, रवीना टंडन वाले रोल के लिए पहले अभिनेत्री लीजा रे से बात की गई थी, लेकिन रोल नेगेटिव होने के चलते लीजा रे ने यह कैरेक्टर एक्सेप्ट नहीं किया। लीजा रे अगर यह रोल प्ले करती तो यह बॉलीवुड में उनकी डेब्यू फिल्म होती। बाद में लीजा रे ने साल 2001 में विक्रम भट्ट की फिल्म कसूर से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। रवीना टंडन की इस फिल्म में उनके करियर की पहली नेगेटिव भूमिका थी। इसके बाद हालांकि उन्होंने साल 2001 में पहली बार फिल्म अक्स में ग्रे शेड वाली भूमिका निभाई थी। दोस्तों, sanjay dutt के रोल के लिए पहले शाहरुख खान से बात की गई थी। Mukul Anannd साल 1995 में आई राकेश रोशन डायरेक्टेड फिल्म करण अर्जुन की जोड़ी को रिपीट करना चाहते थे, लेकिन बात नहीं बन पाई। शाहरुख खान वाले रोल के लिए sanjay dutt को फिर साइन किया गया। दोस्तों, यूएस के यूटा में जब अफगानिस्तान जैसी लोकेशन पर फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हुई थी, तब Mukul Anannd के दोनों असिस्टेंट डायरेक्टर राज कौशल और प्रशांत चड्ढा Mukul Anannd का साथ छोड़कर चले गए थे। फिल्म की सारी जिम्मेदारी अब अकेले Mukul Anannd के ऊपर आ टिकी थी। Mukul Anannd ने अब अपने सबसे पुराने असिस्टेंट डायरेक्टर एम आर शाहजहां को याद किया। डायरेक्टर एम आर शाहजहां पहले Mukul Anannd के साथ सल्तनत, मैं बलवान, इंसाफ और महासंग्राम जैसी फिल्मों में Mukul Anannd को असिस्ट कर चुके थे। उनकी एज ए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाई हुई साल 1991 वाली आमिर खान के साथ वाली फिल्म अफसाना प्यार का बुरी तरह से पिट चुकी थी और salman khan के साथ बन रही उनकी फिल्म बुलंद भी बंद हो चुकी थी। एम आर शाहजहां ने यहाँ Mukul Anannd को फिर से ज्वाइन किया। यूएस के यूटा में लार्ज स्केल पर फिल्म की शूटिंग चल रही थी। वहीं पर इंडियन आर्मी और आतंकियों के बीच के सारे एक्शन सीन शूट किए जा रहे थे। दिल्ली के इंडिया गेट जैसा एक खास सेट वहीं पर तैयार करवा रखा था, जहां पर फिल्म का क्लाइमैक्स पहले ही शूट कर लिया गया था। दोस्तों, केवल यूटा में ही शूट करते करते 4 करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके थे, जो कि फिल्म के कुल बजट का 20% था। यानी कि उस दौर में यह फिल्म 20 करोड़ के बजट में बन रही थी। दोस्तों, Mukul Anannd की पत्नी अनीता आनंद अक्सर शूट पर उनके साथ जाया करती थी, लेकिन यूटा वाले शेड्यूल में वे उनके साथ नहीं गई थी। Mukul Anannd फिल्म की स्क्रिप्ट लिखने में माहिर थे। साल 1978 में आई फिल्म मुकद्दर की कहानी भी उन्होंने ही लिखी थी, जिसमें शशि कपूर, रेखा और अमजद खान ने एक्टिंग की थी। इस फिल्म की शूटिंग स्टार्ट होने के 2 साल पहले ही उन्होंने इस फिल्म दस की स्टोरी लिखना शुरू कर दी थी। फिल्म की शूटिंग के दौरान हमेशा sanjay dutt और salman khan मजाक मजाक में Mukul Anannd को गालियां देते रहते थे, क्योंकि हॉलीवुड के टेक्नीशियंस के साथ हेलीकॉप्टर पर दोनों को लटकते हुए फिल्म के कई सीन शूट किए गए थे। उन दोनों को घंटों घंटों हेलीकॉप्टर पर लटकना पड़ता था। दोस्तों, इस फिल्म दस के लिए लगभग 9 घंटे का फुटेज Mukul Anannd शूट कर चुके थे और फिल्म की लगभग 40% से ज़्यादा शूटिंग पूरी हो चुकी थी। केवल इंडिया में आकर कुछ सीन्स और फिल्माने थे। अगस्त 1997 में जब मिशन इम्पॉसिबल रिलीज़ हो चुकी थी, उसी के लेवल के एक्शन सीन इस फिल्म में रखे गए थे।
अमेरिका की स्टंट टीम इस फिल्म के स्टंट सीन को डायरेक्ट कर रही थी। लेकिन दोस्तों 7 सितंबर 1997 में इस फिल्म के शूटिंग शेड्यूल के बीच में ही Mukul Anannd का दिल का दौरा पड़ने से मात्र 45 साल की उम्र में निधन हो गया। फिल्म अधूरी रह गई, फिर भी फिल्म को पूरी करने के लिए पर्याप्त फुटेज अवेलेबल थे क्योंकि main action scene Mukul Anand shoot कर चुके थे। अब फिल्म उनकी पत्नी अनीता आनंद के हाथों में आ गई। वे भी इस फिल्म को दिल से पूरा करना चाहती थी क्योंकि यह उनके पति का मोस्ट एम्बिशियस प्रोजेक्ट था। इस फिल्म के निर्माता नितिन मनमोहन और सुनील मनचंदा भी इस फिल्म को पूरा करवाना चाहते थे। उन दोनों ने मिलकर जेपी दत्ता और प्रियदर्शन तक से फिल्म को पूरा करने की बात की। दोस्तों विधु विनोद चोपड़ा से भी इस फिल्म को पूरा करने की रिक्वेस्ट की गई थी। लास्ट में शोले फेम रमेश सिप्पी इस फिल्म को पूरा करने के लिए राजी भी हुए, लेकिन तब तक कलाकारों की तारीखों पर आकर फिल्म रुक गई। कलाकारों की तारीखें मिली तो फिल्म फाइनेंशियली क्राइसिस में फंस गई क्योंकि फिल्म के प्रोड्यूसर अब दूसरी फिल्मों में अपना पैसा लगा चुके थे। दोस्तों जब फिल्म 40% तक ही बन गई थी तभी Mukul Anannd ने इसकी अर्ली एडिटिंग स्टार्ट कर दी थी और उनके द्वारा यूज़ की गई हर तरह की टेक्निक को दूसरा कोई डायरेक्टर समझ नहीं पा रहा था। हालांकि salman khan और sanjay dutt ने भी मिलकर इस फिल्म को पूरा करवाने की काफ़ी कोशिशें की, लेकिन दोस्तों Mukul Anand ने जो पहले शूट किया था और जो बाद में शूट किया जाना बाकी था उसमें क्रिएटिव डिफरेंस हो जाने के कारण किसी भी डायरेक्टर ने इस बेहतरीन फिल्म 10 को हाथ नहीं लगाया। नितिन मनमोहन ने भी sanjay dutt और salman khan की तारीखों का इस्तेमाल अपनी आने वाली साल 2000 वाली फिल्म चल मेरे भाई के लिए किया। दोस्तों इस फिल्म के टाइटल की बात करें तो जिस मिशन पर sanjay dutt और salman khan को भेजा गया था उसका नाम 10 था, इसीलिए मूवी का नाम भी 10 रखा गया। फिल्म के क्लाइमैक्स का विनोद खन्ना का एक डायलॉग है जिसके आधार पर भी इस फिल्म का टाइटल डिसाइड किया गया था। क्लाइमैक्स के एक सीन में जनरल बने विनोद खन्ना आतंकियों से कहते हैं कि मेरे दो आदमी 10 के बराबर हैं। यही इस फिल्म के टाइटल का मेन रीज़न था। दोस्तों जब इस फिल्म के पूरे होने की सारी उम्मीदें खत्म हो गई तब Mukul Anannd के असिस्टेंट डायरेक्टर प्रशांत चड्ढा फिर से लौटे और salman khan, sanjay dutt, raveena tondon, Shilpa shetty के साथ कुछ सीन की शूटिंग करके म्यूजिक वीडियो बनाने में मदद की। आज जिस वीडियो एल्बम sabse aage honge hindustani को हम देखते हैं उसे बनवाने में प्रशांत चड्ढा ने ही काफ़ी मदद की थी। दोस्तों इस फिल्म के साथ एक सबसे खास और बेहतरीन चीज़ थी वह थी इस फिल्म का म्यूजिक, जिसे shankar ehsan loy ने कंपोज किया था। Mukul Anannd ने पहली बार अपने रेगुलर लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की जगह पर shankar ehsan और लोय को साइन किया था क्योंकि लक्ष्मीकांत प्यारेलाल अब संन्यास ले चुके थे। यह फिल्म 10 shankar ehsan loy की भी पहली फिल्म होने वाली थी। दोस्तों Mukul Anannd को यह एहसास हो रहा था कि अगर फिल्म टाइम पर रिलीज हो जाती है तो फिल्म का गीत sabse aage honge hindustani नेशनल एंथम बन सकता है और ऐसा हुआ भी सही। आज भी 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन यह गाना हर स्कूल और सांस्कृतिक कार्यक्रम में जरूर बजाया जाता है। इस फिल्म के गीतों की बात करें तो इसके म्यूजिक एल्बम में इंस्ट्रूमेंटल सॉन्ग को मिला दे तो 9 गीत रखे गए थे। फिल्म के गीत उड़ा दे मेरे होश बस और माहिया को उस साल ट्रेलर में देखा जा चुका था।
फिल्म का एक और बहुत ही मधुर और बेहतरीन गीत है जिसके बोल थे चांदनी धूप की। दिग्गज गायिका आशा भोसले को इस गीत का स्क्रिप्ट सुनने के लिए वर्ली के एमडी स्टूडियो में इनवाइट किया गया था ताकि वे यह स्क्रिप्ट सुने और फिर इससे ऐसी ही धुन पर गीत को गाया जा सके। शंकर महादेवन को एहसान नूरानी और लोय मेंडोस के साथ गीत की शुरुआत करनी थी। शंकर महादेवन फिल्म से as a playback singer career की शुरुआत करने जा रहे थे। दोस्तों, शंकर महादेवन से उस दिन आशा जी फिल्म के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर की उपस्थिति में दो गीत रिकॉर्ड करवाए गए, सुर मिले और चांदनी धूप की। शंकर बहुत ही नर्वस थे। जब म्यूजिक सेशन खत्म हुआ तो वहाँ पर पिन ड्रॉप साइलेंट था। सभी की नज़रें आशा जी के ऊपर टिकी थी कि वे क्या एक्सप्रेशन देती हैं। दोस्तों, वे शंकर महादेवन का गीत सुनकर अभिभूत हो गई और न्यू कमर शंकर महादेवन के साथ डुएट गीत गाने के लिए राजी हो गई। शंकर महादेवन की आंखों में भी यह सुनकर आंसू आ गए कि वे आशा जी के साथ डुएट गाएंगे। वे लपक कर गए और आशा जी के पैर छू लिए। आशा जी ने भी शंकर महादेवन को आशीर्वाद दिया और कहा कि ऐसे प्रतिभाशाली सिंगर के साथ गाना उनका सौभाग्य रहेगा। दोस्तों, ये 20 करोड़ के बजट में बन रही फिल्म 10 उस साल कम से कम 100 करोड़ रुपए का बिजनेस तो कर ही लेती अगर यह फिल्म रिलीज हो जाती ही। यह कई कलाकारों की डेब्यू फिल्म भी होती, जैसे राहुल देव, shankar ehsan loy। और तो और बहुत सालों बाद Mukul Anand खुद की लिखी कहानी पर फिल्म बना रहे थे। दोस्तों, इस फिल्म की रिलीज़ के साथ salman khan और sanjay dutt को भी काफ़ी फ़ायदा होता। वे दोनों भी अभी एक हिट की तलाश में थे। इसी साल आई salman khan की उनके भाई सोहेल खान के डायरेक्शन में बनी फिल्म औजार कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई थी और sanjay dutt की इस साल रिलीज तीन फिल्में दौड़, सनम और महानता भी फ्लॉप साबित हुई थी। दोस्तों, अगर यह फिल्म पूरी बनकर रिलीज होती तो बॉलीवुड की बेहतरीन फिल्मों में इसका नाम शुमार होता और गजनी के ठीक दस साल पहले ही यह सौ करोड़ क्लब में शामिल फिल्म होती। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ-साथ हमारे चैनल Bollywood Unboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।